Hello everyone, this is Saurabh Maurya and welcome to all of you on my YouTube channel Enjoy with Literature by S M. या तो गाइज आज हम डिस्कस करेंगे WILLIAM SHAKESPEARE की मैरिज को लेकर के, उनकी एजुकेशन को लेकर के। याद रखिएगा एक चीज़, this is my second lecture on WILLIAM SHAKESPEARE'S BIOGRAPHY। और इसके पहले मैंने अपनी एक वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है जो कि बहुत अच्छे से मैंने बनाई हुई थी इस वीडियो को। प्लीज़ जो लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं, आ, मेरे ऑलरेडी लिंक में जाकर के, मेरे प्लेलिस्ट में जाकर के आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। और please I request to them, जो लोग अभी तक मेरा सब्सक्रा-, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और ऑलरेडी वो लोग जो मेरे इस टेलीग्राम लिंक को अभी तक ज्वाइन नहीं किए हुए हैं, जहाँ पे मैंने अपने पीडीएफ मटेरियल को भी अपलोड किया हुआ है, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट, अ, मटेरियल्स को भी ऑलरेडी मैंने इम्प-, अ, वहाँ पे अपलोड किया हुआ है, तो आप प्लीज़ लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, उस लिंक को ज्वाइन करिए और वहाँ से प्लीज़ जितना हो सके नॉलेज आप गेन करिए। या चलिए आज हम डिस्कस करते हैं WILLIAM SHAKESPEARE के एजुकेशन को लेकर के, इनकी मैरिज को लेकर के और इनके ऑफ स्प्रिंग को लेकर के। आज मैं उस टॉपिक को रिवील करने वाला हूँ जो I think ये आपके बुक में भी नहीं मिलेगा। सारा मटेरियल मैंने बहुत डीप स्टडी करके चीज़ों को खो-, आ, आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। या ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, WILLIAM SHAKESPEARE की जब हम स्कूलिंग को लेकर के हम बात करते हैं तो WILLIAM SHAKESPEARE was enrolled for local grammar school when he was 6 or 7 years old. ध्यान दीजिएगा, इस क्वेश्चंस को भी पूछा गया है कि when was WILLIAM SHAKESPEARE enrolled for local grammar school, then what was his age. या चलिए अब हम नेक्स्ट बात करते हैं कि WILLIAM SHAKESPEARE, do you know when was WILLIAM SHAKESPEARE 14 years old? When was WILLIAM SHAKESPEARE 14 years old? Yeah, then that was, uh, I think, uh, 1578. In 1578, his father's occupation began declined and due to this reason he had to leave his schooling. ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है ऑलरेडी कि when had WILLIAM SHAKESPEARE to leave his schooling और ऑन उस टाइम ये इनकी एज क्या थी। या तो at that time that, uh, WILLIAM SHAKESPEARE age was 14 years. चलिए, तो ये हुआ एक छोटी सी चीज, अ, यहाँ पे छोटे से ये फैक्ट। नेक्स्ट, इन्होंने इनकी स्कूलिंग के दौरान, during his schooling, do you know he borrowed a phrase from Ben Jonson. या where Ben Jonson Ben Jonson remarks Shakespeare क्या small Latin and less Greek. ध्यान दीजिएगा, इस ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको लेके काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो प्लीज़ डोंट फॉरगेट दिस। या चलिए अब हम नेक्स्ट बात करेंगे विलियम शेक्सपियर के लाइफ को लेकर के। इनके ऑलरेडी मैंने कल डिस्कस किया हुआ था उनके who was the parents of William Shakespeare. Already मैंने जॉन शेक्सपियर और मैरी आर्डन के बारे में भी डिस्कस किया था व्हेन दे मैरिड। या एंड आफ्टर दैट हम उनके भाइयों के भी बारे में, इनके ब्रदर्स के बारे में डिस्कस किया था, इनके सिस्टर्स के बारे में डिस्कस किया था। व्हेन वाज ही बैप्टाइज्ड, इस चीज़ के बारे में मैंने डिस्कस किया था। And what was the date of death of his brothers and mother and father, ये सब चीज़ें भी मैंने प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी डिस्क्राइब कर चुका है। या तो अब हम डिस्कस करते हैं इनकी मैरिज को लेकर के। इनकी मैरिज की इशूइंग डेट क्या थी, who was the love of William Shakespeare but he didn't get. सबसे बड़ी चीज़ ध्यान दीजिएगा कि वो विलियम शेक्सपियर की लव थी, but due to some reasons he couldn't find her love. या and where was William Shakespeare married, what was the name of that church, where did William Shakespeare marry. And after that आज हम डिस्कस करेंगे who was the granddaughter of William Shakespeare. Granddaughter उनका नाम क्या था, वो किस और नाम से जानी जाती हैं, या whom did she marry, and every all the real facts about William Shakespeare's life, his wife and granddaughter. या चलिए तो टाइम ना वेस्ट करते हुए आज हम स्टार्ट करते हैं विलियम शेक्सपियर की मैरिज लाइफ को लेकर के। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं कि विलियम शेक्सपियर की मैरिज कब हुई थी, कहाँ पे हुई थी, what was the name of his wife and what was the name of his love and what was the name of the father of his wife. या तो इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम डिस्कस करते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा कि William Shakespeare at the first time, at the first time William Shakespeare was you know in love with, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा जल्दी, शायद आई थिंक कहीं पे ज-, दिया नहीं है उतना। तो William Shakespeare was in love with Anne Wheatley, Anne Wheatley. Most important fact, what who was the love of William Shakespeare? William Shakespeare's love was Anne Wheatley. And after that, when we talk about the, his wife, then his wife name is Anne Hathaway. Anne Hathaway was the daughter of daughter of Richard Hathaway. ध्यान दीजिएगा इस फैक्ट को लेकर के कि Anne Hathaway was the daughter of Richard Hathaway. Hathaway he was the yeoman. ये क्या था? ये एक योमन थे, एक जमींदार थे। Of the neighbouring village of William Shakespeare, the village name was Sawtry. ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को भी, इस फैक्ट को भी कि जो विलियम एन हैथवे के जो पिताजी थे, जो इनके फादर थे, इनका नाम था Richard Hathaway and he was the yeoman of Sawtry. या next when do we talk about William Shakespeare, then here he was, do you know, William Shakespeare was married to Anne Hathaway on 28 November 1582। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे एक चीज़ आई थिंक काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन वाली डेट होती है। सम पीपल do you know, कुछ लोग इस चीज़ में पढ़ते हैं कि 28 है कि 27 है, या क्योंकि कहीं कहीं पे 27 भी जिक्र किया गया है। तो ध्यान दीजिएगा कि इनकी marriage, during his marriage there was issue two date. First twenty seven, 27 November 1582 and second 28 November 1582। तो जो 27 नवंबर 1582 था, ये, ये इनकी जो फर्स्ट जो लव थी ये एन वेटली, ये इनकी मैरिज की इश्यूइंग डेट थी, ना कि एन हैथवे की मैरिज की इश्यूइंग डेट। या ऑलरेडी आप जानते हैं कि ये टेम्पल, इनकी जो मैरिज थी ये प्लेस का नाम था Temple Grafton, Temple Grafton. And what was the name of the court? उस कोर्ट का क्या नाम था जहाँ WILLIAM SHAKESPEARE की मैरिज हुई थी? I think this is something tough, but no this that the court name as the consistory, consistory of Dionysius of Worcester. या ध्यान दीजिएगा इस फैक्ट को लेकर के कि William Shakespeare married to Anne Hathaway Temple Grafton, the court name was the consistory court of Dionysius of Worcester. Next हम बात करते हैं कि जो रिचर्ड हैथवे थे, रिचर्ड हैथवे साहब की एक व्हील थी। ध्यान दीजिएगा, one more thing about this point that WILLIAM SHAKESPEARE'S marriage was also known as the shotgun.
इनकी मैरिज को शॉटगन नाम भी दिया गया है। शॉटगन ये जो नेम था ये दिया क्यों गया था, इस चीज़ को जानते रहिएगा। Because WILLIAM SHAKESPEARE'S marriage, WILLIAM SHAKESPEARE, uh, marriage, uh, was in a, sorry, in WILLIAM SHAKESPEARE'S marriage there was the avoidance of embracement due to premarital sex. या इनकी जो, अ, जो मैरिज थी, जैसे, अ, चर्च में जब मैरिज होती है तो वहाँ पे एम्ब्रेसमेंट होती है, एम्ब्रेस करते हैं लोगों के एक दूसरे से, तो वो चीज़ें यहाँ पे नहीं थी due to premarital sex of WILLIAM SHAKESPEARE। या तो इस मैरिज को एक नाम दिया गया था, that was the shotgun. या नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कि WILLIAM SHAKESPEARE की लाइफ को लेकर के। तो यहाँ पे हम, मैंने यहाँ पे एक चीज़ रिचर्ड हैथवे को लेकर के एक, अ, पॉइंट था क्या कि रिचर्ड हैथवे की एक व्हील थी, जो एन हैथवे के जो फादर रिचर्ड हैथवे, इनकी व्हील थी कि her daughter name should refer as Agnes Hathaway, Agnes Hathaway. ये एन हैथवे के पिता यानी रिचर्ड हैथवे की विल थी कि एन हैथवे का जो नेम है, this name should refer as Agnes Hathaway. ये क्वेश्चंस एग्जाम में पूछा जा सकता है, so please mind this questions. या नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कि, अ, यहाँ पे जो रिचर्ड हैथवे साहब थे, ऑलरेडी मैंने यहाँ पे डिस्कस किया हुआ कि योमन थे एक, और ये नेबरिंग विलेज थे WILLIAM SHAKESPEARE साहब के, जो कि सॉटरी है। और ऑलरेडी मैंने शॉटगन एक पॉइंट था जो कि शायद आई थिंक बुक में नहीं दिया गया है, फिर भी हमने इस पॉइंट को लेकर के यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है, तो इस चीज़ को जानते रहिएगा। नेक्स्ट अब हम डिस्कस करते हैं WILLIAM SHAKESPEARE के मैरिज यानी इनके ऑफ स्प्रिंग को लेकर के। First a point here it should be noted that Anne Hathaway और WILLIAM SHAKESPEARE कि ये मतलब इनकी आफ्टर मैरिज, जब इनकी मैरिज हुई थी तो you know there was a marriage, इनकी जो ये जो शॉटगन जो ये जो पॉइंट मैंने यहाँ पे बताया, शॉटगन पॉइंट जो मैं, इनकी जो शॉटगन मैरिज थी ना, इसका फैक्ट क्या था? फैक्ट ये थी कि actually WILLIAM SHAKESPEARE was in love with Anne Whiteley, but he had you know sexual relationship with Anne, Anne Hathaway. Yeah, and at that time one more point, one more fact about WILLIAM SHAKESPEARE, that what was the age of WILLIAM SHAKESPEARE when he married to Anne Hathaway. At that time the age of WILLIAM SHAKESPEARE was 18 years and Anne Hathaway age was 26 years. इस पॉइंट को भी लेकर क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, so please note this point too. And what was the gap between, ये क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, what was the gap between Anne Hathaway and WILLIAM SHAKESPEARE when they married. या तो there was the 8 years, एट ईयर्स की डिफरेंस थी इन दोनों में। या नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कि आफ्टर द मैरिज या WILLIAM SHAKESPEARE'S marriage was hasten in, uh, sorry marriage in on 28 November 1582 and on 26 May 1583 his first daughter, daughter as Susanna, first daughter Susanna born. Note this point. On 26 May 1582, a daughter of WILLIAM SHAKESPEARE, that is the elder daughter of WILLIAM SHAKESPEARE, named Susanna, was born. And, uh, after that, when he, sorry, they, uh, mind here a point that WILLIAM SHAKESPEARE's daughter Susanna was, uh, it's a date, when I, हम इसके डेट को लेके बात करते हैं तो ये एक बैप्टाइजेशन डेट है। शी वाज बैप्टाइज्ड, ये बैप्टाइज डेट था, ठीक है। रियल डेट क्या है, जैसे ऑलरेडी WILLIAM SHAKESPEARE के बारे में अगर हम बात करें तो 23 को इनका जन्म हुआ था, 26 को बैप्टाइज्ड हुए थे। तो यहाँ पे इनकी बैप्टाइजेशन डेट ये दी गई है, but real date I think, uh, कहीं मेंशन नहीं किया गया है, तो इस फैक्ट को जानते रहिएगा। नेक्स्ट अब हम जो नेक्स्ट टॉपिक पर डिस्कस करेंगे वो हम एन, अ, सॉरी ये एन हैथवे जो WILLIAM SHAKESPEARE के आप स्प्रिंग को लेकर केवल डिस्कस करेंगे। ये जो पॉइंट था ये केवल WILLIAM SHAKESPEARE का मैरिज को लेकर के था। ऑलरेडी ध्यान दीजिएगा, सबसे बड़ी चीज़ क्या थी कि जो कोर्ट नेम था द कंसिस्टरी, यहाँ पे the consistory court of diocese of Worcester है, इस पॉइंट को माइंड रखिएगा। और नेक्स्ट जित-, जितने भी आई होप कि जो भी क्वेश्चंस रिलेटेड हैं इससे इनके, अ, वाइफ को लेकर के, इनके मैरिज को लेकर के, मैंने सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी कंप्लीट करा चुके हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा और, अ, प्लीज़ नोट्स से भी बनाते जाइएगा। और जो लोग अभी तक इस चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं please subscribe this channel and share more and more. Thank you for watching this video. Thank you, thank you so much.